Hello everyone, सभी का स्वागत है हमारे चैनल AD'S GK MANTRA पर। तो आज हम लोग करेंगे बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन, क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो टॉपिक क्या है? टॉपिक है प्रेसिडेंट एंड PM जो, जो कंट्री अदर्स कंट्रीज का है, ठीक है, जो 2021 एंड 2020 में इलेक्टेड हुए, ठीक है। इसके ऊपर जो नॉर्मली क्या है, नेशनल इंटरनेशनल जो अपॉइंटमेंट 2020 का जो 2 का है, जो current affairs 2022 का पार्ट है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपकमिंग एग्जाम्स के लिए एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कौन कौन कंट्री से कौन कौन newly president newly PM appoint हुए, ठीक है, जो इलेक्टेड हुए, तो उसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो चलिए इस इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर जो जो क्वेश्चन लिए गए न्यूली अपॉइंटेड उसको देख लेते हैं क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इस सेशन होने वाला है, सभी क्वेश्चंस को ज़रूर आप लोग लिख के रख दीजिएगा, एग्जाम में पूछे जाएंगे ये क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। Who has become the new president of Iran, ठीक है। तो न्यू प्रेसिडेंट ऑफ ईरान कौन है अभी? तो क्या होगा इसका आंसर? ईरान का न्यू प्रेसिडेंट होगा ऑप्शन बी इब्राहिम रेजी, ठीक है। तो नेबर कंट्रीज हमारे, तो ये इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। एशिया में एशिया कंट्रीज जो जो है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट। अमेरिका से भी जो कंट्रीज जो, जो है अमेरिका अदर जो जो कंट्रीज है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या नेक्स्ट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number 2, who has been re-elected as the president of Indonesia, ठीक है। तो इंडोनेशिया के री इलेक्टेड प्रेसिडेंट कौन है? तो क्या होगा इसका आंसर? इंडोनेशिया के री इलेक्टेड प्रेसिडेंट होगा जोको विडोडो, ठीक है। Next question, question number 3, who has become the new president of Israel, ठीक है। तो इजराइल कंट्री के न्यू प्रेसिडेंट किसको नियुक्त किया गया? तो कौन होगा, कौन इलेक्टेड हुए न्यू प्रेसिडेंट ऑफ इजराइल? तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा आइजैक हर्जोग, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। चलिए ये क्वेश्चंस एसएससी में, पीएससी जो जो एग्जाम होते हैं हमारे पब्लिक सर्विस कमीशन के, ठीक है, तो उसमें एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। रेलवे में शायद नहीं पूछा जाएगा, पर एसएससी में ज़रूर पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए next question, question number 4, who has become the new prime minister of Israel, ठीक है। तो इजराइल का प्रेसिडेंट जाने हम, तो प्राइम मिनिस्टर कौन होगा? तो इजराइल का प्राइम मिनिस्टर होगा ऑप्शन बी नफ्ताली बेनेट, ठीक है, Naftali Bennett new prime minister of Israel. Next question, question number 5, तो क्या होगा? Who has become the new prime minister of Kazakhstan? ठीक है, जो एशिया कंट्रीज है तो कजाकिस्तान के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? तो क्या होगा इसका आंसर? आली खान स्माइलॉव। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये न्यूली बने, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो कजाकिस्तान के Ali Khan Smailov new prime minister. Next question, question number 6 क्या होगा? Who has become the new prime minister of South Korea? Very important, ठीक है, पूछा जाएगा जरूर एग्जाम में, ठीक है। तो क्या होगा? स्पेशल डब्ल्यू बी सी एस में ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बोल सकते अभी से बोल देते हैं। तो क्या होगा? साउथ कोरिया का न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन होगा? किम बो क्योम, ठीक है, किम बो युम क्या होगा? जो साउथ कोरिया का प्राइम मिनिस्टर है न्यू। चलिए next question, question number 7 क्या है? Question number 7, who has become the new prime minister of North Macedonia? North Macedonia का न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन बी दिमिटर कोवासेवेस्की, ठीक है। चलिए next question, question number 8 क्या है? Who has become the new president of Kyrgyzstan? ठीक है, तो किर्गिस्तान का न्यू प्रेसिडेंट बने हैं कौन न्यूली? तो क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन सी सदियर जपारोव, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जा लेते हैं। Next question, question number 9। Next question क्या है? क्वेश्चन नंबर 9 क्या है? ओके, तो प्रेसिडेंट जाने किर्गिस्तान के, now new prime minister of Kyrgyzstan, ठीक है। तो new prime minister of Kyrgyzstan क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी अकील बेक जपरोव, ठीक है। जो ही जपरोव है तो जपरोव मतलब क्या है? ये किर्गिस्तान से है, ठीक है। तो एक प्रेसिडेंट क्या है एंड एक प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। चलिए next question, question number 10, who has become the new prime minister of Lebanon country? तो लेबानन कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन है? सभी ये एशिया कंट्रीज है, तो कौन होगा लेबानन के न्यू प्राइम मिनिस्टर? नाजीब मिक-, मिकाती, ठीक है, Najib Mikati new prime minister of Lebanon. ये जो जो क्वेश्चन हम दे रहे हैं इसके, तो ये क्वेश्चन ज़रूर आप लोग रट के रख दीजिएगा, नोट करके रख दीजिएगा, क्योंकि इससे क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। आप लोग एग्जाम के बाद हमको कमेंट करके ज़रूर बताएंगे इससे क्वेश्चन आए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 देख लेते हैं। Who has become the new president of Laos? ठीक है, लाओस कंट्री के न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो ऑप्शन सी थोंगलोन सिसोलिथ, ठीक है, तो, तो क्या होगा इसका, इसका आंसर क्या होगा? थोंगलोन सिसोलिथ হচ্ছে लाओस के न्यू प्रेसिडेंट, ठीक है। तो चलिए next question, question number 12 देख लेते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 12 है who has become the new prime minister, ठीक है। तो new prime minister of Laos, ठीक है। तो प्रेसिडेंट जाने लाओस के, तो नाउ जानेंगे क्या जो लाओस के प्राइम मिनिस्टर, तो कौन है? ओके, ऑप्शन बी फैनकम विफावन, ठीक है। फैनकम विफावन क्या होगा? ये लाओस के new prime minister. Next question, question number 13, who has become the new prime minister of Malaysia country, ठीक है। तो मलेशिया कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मले तो मलेशिया के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन होगा? क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी इस्माइल सबरी याकूब, ठीक है। तो इस्माइल सबरी याकूब मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर बने हैं। न्यू क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number 14, who has become the new prime minister of Myanmar, ठीक है। तो म्यांमार कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं कौन? तो ऑप्शन बी मिन, मिन आंग लाइंग, ठीक है। मिन आंग लाइंग क्या होगा? ये बने हैं prime minister of Myanmar. Next question, question number 15, who has become the new prime minister of Nepal? तो नेपाल के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं कौन? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नेबर कंट्री है हमारे। तो इसके लिए तो क्या होगा? प्राइम मिनिस्टर ऑफ नेपाल कौन होगा new? Option C Sher Bahadur Deuba, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 क्या है? Who has become the new prime minister of Vietnam, ठीक है। तो वियतनाम के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो क्या होगा? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में, ठीक है। डब्ल्यू बी सी एस में पूछे जाएंगे, बोल देते पहले से ही, ठीक है। तो क्या होगा? ऑप्शन ए फाम मिन चिन, ठीक है। तो फाम मिन चिन वियतनाम का न्यू प्राइम मिनिस्टर है। चलिए next question, question number 17, who has been re-elected as the president of Uzbekistan, ठीक है। तो उज्बेकिस्तान के न्यू प्रेसिडेंट कौन बने जो री इलेक्टेड हुए? तो क्या होगा इसका आंसर? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो कौन होगा? शवकत मिर्जियोएव बने हैं। शवकत मिर्जियोएव कौन बने? ये उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट बने हैं रिसेंटली, ठीक है। चलिए next question, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who has become the new prime minister of Bulgaria? ठीक है, तो बुल्गारिया का जो न्यू प्राइम मिनिस्टर बने तो क्या होगा इसका आंसर? बुल्गारिया का new prime minister Kiril Petkov बने हैं रिसेंटली। ठीक है, चलिए next question, question number 19। Question number 19 क्या है? Who has become the new prime minister of Czech Republic? ठीक है, तो चेक रिपब्लिक जो कंट्री है तो उसके लिए जो न्यू प्राइम मिनिस्टर बने चेक रिपब्लिक के, तो कौन बने हैं न्यू? तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी पीटर फाइला। ठीक है, पीटर फाइला क्या बने चेक रिपब्लिक के new prime minister. Next question, question number 20, who has become the new prime minister of Estonia? ठीक है, तो एस्टोनिया कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं कौन? तो क्या होगा इसका आंसर? तो एस्टोनिया के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं, न्यू प्रेसिडेंट बने, सॉरी न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं? ऑप्शन सी अलर कैरिस। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, तो प्रेसिडेंट जान, जाने हैं हम एस्टोनिया के, now new prime minister Estonia के कौन है, कौन बने हैं न्यू प्राइम मिनिस्टर? तो क्या होगा इसका आंसर? न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं ऑप्शन बी काजा कलास। ठीक है, next, next question, question number 22, who has become the new president of Hungary country? ठीक है, तो हंगरी के न्यू प्रेसिडेंट कौन है, ये भी इंपॉर्टेंट है बहुत। ठीक है, तो हंगरी के न्यू प्रेसिडेंट बने हैं कौन? तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी कैटलिन नोवक। ठीक है, तो ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन कैटलिन नोवक। तो नाउ क्या होगा? Question number 23, who has become the new president of Italy? Very very important. Italy का न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं इस इवा, इस बार बने हैं क्या इटली के न्यू प्रेसिडेंट? तो क्या होगा इसका ऑप्शन आंसर क्या होगा इसका आंसर होगा ऑप्शन बी सर्जियो मैटरेला। ठीक है, तो सर्जियो मैटरेला बने हैं new president of Italy. Next question, question number 24, who has become the new prime minister of Italy country? ठीक है, तो इटली का जो न्यू प्राइम मिनिस्टर बने तो न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन होगा? तो इसका आंसर क्या होगा? New prime minister of Italy, Italy का न्यू प्राइम मिनिस्टर होगा ऑप्शन ए मारियो द्रागी। ठीक है, तो मारियो द्रागी क्या होगा? इटली का new prime minister. Next question, question number 25, अगर अभी तक देख चुके हो, ठीक है, अगर अभी तक देख चुके हो तो ज़रूर एक लाइक कर देना, ठीक है। अभी एक झटक से एक लाइक बटन को बता, दबा दीजिए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाते हैं। तो question number 25, who has become the new prime minister of Malta, ठीक है। तो माल्टा का न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं अभी? तो क्या होगा इसका आंसर? तो माल्टा का न्यू प्राइम मिनिस्टर है रॉबर्ट अबेला, ठीक है। तो Robert Abela new prime minister of Malta. Next question, question number 26, who has become the new president of Moldova? तो मोल्डोवा के न्यू प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो क्या होगा? ऑप्शन सी माया संधू, ठीक है। माया संधू क्या बने हैं? मोल्डोवा के न्यू प्रेसिडेंट, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्जाम में पूछे जाएंगे मोल्डोवा के। चलिए next question, question number 27, who has become the new prime minister of Norway country, ठीक है। तो नॉर्वे कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन होगा? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी जोनास गाह स्टोर, ठीक है। चलिए next question, question number 28, who has become the new prime minister of Slovakia country, ठीक है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नाउ जो सिचुएशन चल रहा है यूक्रेन एंड रशिया के लिए, तो ये स्लोवाकिया आ सकते हैं एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि ये नियर अबाउट कंट्रीज है यूक्रेन रशिया के। तो चलिए, तो क्या होगा, ये new prime minister of Slovakia कौन है? तो option B Eduard Heger. Next question, question number 29, who has become the elected new prime minister of Portugal, ठीक है। तो पोर्तुगल कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं, कौन इलेक्ट हुए? तो क्या होगा इसका आंसर? पोर्तुगल के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं एंटोनियो कोस्टा। फुल नाम क्या है? एच ई एंटोनियो कोस्टा, ठीक है। चलिए next question, question number 30, question number 30 क्या बोल रहा है? Who has become the new president of the Barbados country, ठीक है। तो बारबाडोस कंट्री के न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो क्या होगा इसका आंसर? तो बारबाडोस कंट्री के न्यू प्रेसिडेंट बने हैं कौन? सैंड्रा मैसोन, ठीक है। तो सैंड्रा मैसोन जो प्रेसिडेंट बने, तो ये पहले फीमेल प्रेसिडेंट बने, ठीक है। तो फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट बने कौन? Sandra Mason. Next, Question number 31, who has been re-elected as the prime minister of Barbados country? ठीक है, न्यूली प्राइम मिनिस्टर कौन बने बारबाडोस कंट्री के? तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी मिया मोटले। ठीक है, तो मिया मोटले बने क्या prime minister of Barbados country, जो रिसेंटली री इलेक्टेड हुआ है। ठीक है, चलिए ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who has become the president of Honduras country? Very very important. तो होंडुरास कंट्री के जो प्रेसिडेंट बने हैं न्यूली, तो कौन बने हैं? तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए जियोमारा कास्ट्रो। ठीक है, जियोमारा कास्ट्रो कौन क्या बने? The president of Honduras country. चलिए next question, question number 33, who has been re-elected as the prime minister of Haiti country? ठीक है, तो हाइती कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं जो रिसेंटली कौन हुए इलेक्टेड हुए, तो क्या होगा इसका आंसर? हाइती के जो प्राइम मिनिस्टर है वो है एरियल हेनरी। ठीक है, चलिए next question, question number 34। तो क्वेश्चन नंबर 34 क्या है? Who has been re-elected as the president of Nicaragua? ठीक है, तो निकारागुआ का जो प्रेसिडेंट है वो री-इलेक्टेड हुआ है आफ्टर 5 इयर्स, तो क्या होगा? तो कौन हुए, तो कौन थे पहले भी? तो ऑप्शन सी डैनियल ऑर्टेगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। ठीक है, तो चलिए next question, question number 35। ये क्वेश्चन सभी को पता होगा, become the president of USA. ठीक है, तो यूएसए के प्रेसिडेंट कौन बने? जो बाइडेन। ठीक है, चलिए next question, question number 36, who has been re-elected as the president of the Gambia? The Gambia के जो प्रेसिडेंट बने तो क्या होगा? तो किसको बने, किनको री इलेक्ट किया गया है गैम्बिया के जो प्रेसिडेंट, तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी एडामा बोरो को किया गया है। ठीक है, चलिए next question, question number 37, who has become the president of Tanzania country? ठीक है, तो तंजानिया कंट्री के जो प्रेसिडेंट कौन बने हैं? ठीक है, तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा समिया सुलुहू। पूरा नाम है समिया सुलुहू हसन। ठीक है, समिया सुलुहू हसन जो होगा जो प्रेसिडेंट बने हैं तंजानिया कंट्री के। ठीक है, next question, question number 38, who has been elected as the prime minister of Tunisia country? ठीक है, तो ट्यूनीशिया कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर बने तो क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए नजला बोर्डेन। ठीक है, नजला बोर्डेन को बनाया गया prime minister of Tunisia country. Next question देख लेते हैं। Next question, question number 39, very important question होने वाला है। ठीक है, ये तो क्या है? The youngest president of Chile. तो चिली कंट्री के यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने हैं कौन?
तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा option C Gabriel Boric Font, जो यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने हैं चिली के, ठीक है, Gabriel Boric Font. Next question and the next question, question number 40 क्या है? Who has become the president of Ecuador? ठीक है, तो इक्वेडर कंट्री के जो प्रेसिडेंट है तो कौन होगा? इक्वेडर के न्यू प्रेसिडेंट बने हैं कौन? जो क्या इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी गुलेर्मो लासो, ठीक है, गुलेर्मो लासो को बनाया गया क्या president of Ecuador country. Next question and the last question of this session, ये हमारे नेबर कंट्री से, ये जो एशिया कंट्री से, ठीक है, तो who has been elected as the Prime Minister of Japan? Very very important, ठीक है, जापान का भी न्यूली 2021 में बने, तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा फूमियो किशिदा, ठीक है, फूमियो किशिदा क्या होगा? Prime minister of Japan country. तो ठीक है, यहाँ पर जो 41 जो प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर के जो लिस्ट दिए गए 2022 में जो अपडेटेड है, तो इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आ सकता अगर पूछेगा तो इससे, ठीक है, पूछेगा तो ज़रूर पूछेगा, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग ज़रूर इसको नोट करके रख दीजिएगा एंड ये एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। चैनल में नया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना एंड प्लीज़ कमेंट कर देना, ठीक है। तो क्या क्या चाहिए आप लोगों का, क्या क्या नेक्स्ट वीडियो चाहिए आप लोग, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, तो आप लोग इनपुट दे सकते हैं, ठीक है। जो भी इनपुट हो, वीडियो कैसा हो रहा है, नहीं हो रहा है, अच्छा हो रहा है कि बुरा हो रहा है, सभी आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए तो टाटा, आज के लिए इतना ही रखते हैं, टाटा बाय बाय।